दोस्तों, आपको अपने अगर अधिकारों के बारे में पता है तो आप हर तरह की लड़ाई जीत सकते हो, कानून का पता है तो कम से कम इस मुसीबत को स्मूथली निकाल सकते हो। बट अगर आपको नहीं पता तो आपके साथ कई तरह की ज्यादतियां की जाएंगी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है fight for true और मेरा नाम है Virender Verma। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा अपने ही समाज में, अपने आसपास कई सारे मामले आते हैं चीटिंग के, forgery के। चीटिंग और forgery दो अलग अलग ये मामले हैं। वैसे देखा जाए तो चीटिंग तो हुआ कि आपके साथ में 420 किसी ने कर ली, पैसा लिया बट काम नहीं कराया, या कोई भी आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो जिसके अंदर आपको उसने चीट कर दिया, मतलब आपके साथ में किसी भी तरह धोखाधड़ी कर दी, ये तो आया चीटिंग का मामला। साथ में आता है forgery का मामला कि मतलब कि आपके साथ जो एग्रीमेंट हुआ वो एग्रीमेंट कराकर उसने कोई फॉल्स डॉक्यूमेंट आपको दे दिए, या कोई भी किसी तरह के फॉल्स डॉक्यूमेंट उसने खुद ही बना दिए और आपको जाके थमा दिए, या फिर कहीं से फॉल्स डॉक्यूमेंट लेकर आपको दे दिए। ऐसे कई सारे मामले हो सकते हैं। ये क्या होते हैं, किस तरह police इसमें arrest करती है, किस तरह से प्रोसीडिंग चलती है, और भी क्या-क्या कानूनी प्रावधान है, कहां आपकी Bail होगी, कहां आपकी Bail नहीं होगी, उन सब चीजों के बारे में बताऊंगा अपने इस वीडियो में। दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों सबसे पहले आपको समझने की जरूरत यह है कि चीटिंग और forgery में डिफरेंस क्या है। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि चीटिंग जब कोई चीटिंग करे, आपके साथ में धोखाधड़ी करे, और forgery जब डॉक्यूमेंट्स के अंदर कोई भी छेड़छाड़ की जाए या फॉल्स डॉक्यूमेंट बनाए जाएं। दोस्तों अगर आपने भी फेस किया है कोई भी इसी तरह का चीटिंग या forgery का मुकदमा जिसके बारे में आपसे बात कर रहा हूं, या आप भी फंसा दिए गए इसके अंदर, या आपने फेस करी है चीजें, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अपनी चीजों को, एक्सपीरियंस को हमें शेयर करें ताकि हम और भी लोगों को अवेयर कर सकें क्या गलती उनको बिल्कुल नहीं करनी है। अब दोस्तों इसमें होता क्या है, इसमें सबसे पहले IPC कुछ धाराएं लगती हैं जिसके अंडर इन केस को चलाया जा सकता है, जैसे कि 420, 467, 468, 471, 120 बी, ये तो कॉमन धाराएं हैं जो लगाई जाती हैं। कई बार 120 बी ना लगा के 34 लगा दी जाती है। अब दोस्तों इन मामलों के अंदर सबसे ज्यादा इसमें जो डेंजर एक धारा है, जो सेक्शन है, वो है चार सौ सड़सठ, जिसके अंदर की 10 साल या उम्र कैद तक का प्रावधान है। दोस्तों किसी भी मामले में जहां फोर्ज डॉक्यूमेंट किए गए, अक्सर police सीधा ही चार सौ सड़सठ लगा देती है, यहां वहां कुछ देखते नहीं और लगाकर आगे भेज देते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कुछ इस प्रोसीडिंग के बारे में कि जब भी कोई मुकदमा दर्ज होता है, मतलब कि police ने किसी के भी ऊपर केस दर्ज कर दिया इन चीटिंग और forgery के धाराओं के अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट साहब के सामने लेकर जाएंगे। 100% ऐसा होता ही है कि हमेशा ऐसे मुकदमों में हमेशा police remand मांगती है मजिस्ट्रेट साहब से, 3 दिन का, 7 दिन का, या जो भी उनको मिलता है कि सर मेरी अभी इन्वेस्टिगेशन पेंडिंग है, डॉक्यूमेंट बरामद करने हैं और भी कई सारी चीजें। उसके बाद में police अक्सर देखा गया है कि सामने वाले जिसको arrest किया गया है उससे 2-3 नाम उगलवाने की कोशिश करती है।
उस केस के लिए कि कहाँ से डॉक्यूमेंट्स आपने लिए थे, किस तरह से लिए थे, और वो जो नाम बोलता है उसी को बोलते हैं बीच में remand इन्वेस्टिगेशन, वही बोलते हैं हम उसको। और फिर उन लोगों तक भी police पहुंचती है, जाकर उनको भी arrest करती है अगर उन लोगों ने उन डॉक्यूमेंट में forgery या चीटिंग किसी भी तरह से अगर उनकी इन्वॉल्वमेंट थी तो। अब दोस्तों होता क्या है कि इसमें Bail का प्रावधान क्या है। अब पहले तो क्या है कि पहले police वापस लेकर जाएगी मजिस्ट्रेट साहब के सामने, एविडेंस अपने दिखाएगी। एविडेंस दिखाने के बाद में जो मजिस्ट्रेट साहब हैं वो डिसाइड करेंगे उसमें कि अब उसको जुडिशियल कस्टडी भेजना है या नहीं भेजना है। दोस्तों एक जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, Arnesh Kumar versus state of Bihar का, जिसके अंदर की यह बताया गया था कि जब तक आपके पास सफिशिएंट ग्राउंड्स नहीं होंगे तब तक आप किसी को arrest नहीं कर सकते, आप अनजस्टिफाइड arrest नहीं करोगे। अगर अनजस्टिफाइड arrest करोगे तो उसके अंदर Rini Johar versus state of Madhya Pradesh का भी एक मामला था जिसके अंदर की खुद स्टेट को कंपनसेशन देना पड़ा था और उसमें खुद स्टेट को पांच-पांच लाख कंपनसेशन देना पड़ गया था उनको, जो कि इस मुकदमे में एक्यूज बनाए गए थे। दोस्तों आपको अपने अगर अधिकारों के बारे में पता है तो आप हर तरह की लड़ाई जीत सकते हो, कानून का पता है तो कम से कम इस मुसीबत को स्मूथली निकाल सकते हो। बट अगर आपको नहीं पता तो आपके साथ कई तरह की ज्यादतियां की जाएंगी, police बिना बातें मारती पीटती हैं, क्या आपके अधिकार हैं, क्या कानून है, ऐसी कई सारी चीजें होती हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं, देखो चार सौ बीस का मुकदमा और कहां लगता है, आपने मान लीजिए किसी से पैसा लिया जॉब लगवाने पर, जॉब आपने नहीं लगवाई, किसी से कुछ कमिटमेंट किया कि इतना पैसा दो मैं ये काम करवा के दे दूंगा, वहां पे आपकी चार सौ बीस लग गई। आजकल तो ऑक्सीजन की बहुत धांधलेबाजी हो रही है, जगह जगह आप देख सकते हो। किसी ने आपसे वादा किया कि मैं आपको ऑक्सीजन ला कर दूंगा, ऑक्सीजन सिलेंडर आपको सप्लाई करूंगा, बहुत दिन हो गए घुमाता रहा, लास्ट में पेशेंट तक वो आपका मर गया, तो चार सौ बीस तो यहाँ आई गई, साथ में ही जो उसकी इल इंटेंशन थी वो भी उसके अंदर इन्वॉल्व हो गई, जो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है वो भी उसके ऊपर लग जाएगा। ऐसी कई सारी चीजें हैं जिस कानून के तहत ये बात चलती हैं आगे। अब जैसे ही मुकदमा दर्ज हो गया उसके बाद आपका महीना, डेढ़ महीना, दो महीने के अंदर आप Bail लगाएंगे, chargesheet फाइल हो गई तो आपकी Bail आसानी से हो जाएगी। forgery चीटिंग के मामलों में आसानी से chargesheet के बाद Bail हो जाती है, क्योंकि chargesheet में सब मेंशन होता है क्या क्या एविडेंस आपके अगेंस्ट मिले हैं, क्या क्या आपसे बरामदगी हुई है और भी कई चीज। बट हमेशा police कोशिश यही करती है कि ज्यादा से ज्यादा एविडेंस को जुटाए। और दोस्तों police भी इस चीज को भली भांति जानती है कि अगर हम मारपीट को उगलवा कर किसी फोर्सफुली तरीके से इसका कोई बयान ले भी लेंगे तो वो जाकर कोर्ट में चलेगा नहीं। उसमें जो इनके वकील साहब होंगे जो डिफेंस में आएंगे वो बहुत सारे क्वेश्चन खड़े कर देंगे इसको। फिर भी न जाने police क्यों इस तरह के एक्ट करती है और police कोशिश करती है उस केस को ज्यादा से ज्यादा मजबूत बनाने की कि उस व्यक्ति को सजा हो सके जिसको उन्होंने arrest किया था। ये होता है पूरा चीटिंग और forgery का प्रावधान। बाद में आप लोगों का ट्रायल शुरू हो जाता है, जो भी कोई arrest होता है, जो भी कोई एक्यूज arrest किया जाता है चीटिंग या forgery के मुकदमे में, ट्रायल शुरू होता है, चार्जेस फ्रेम होते हैं, एविडेंस होते हैं, उसके बाद जाके डिसीजन आता है कि आप कन्विक्टेड हो या आप फ्री कर दिए जाओगे, मतलब कि आप बरी कर दिए जाओगे। इस मुकदमे में पाँच साल, सात साल, दस साल तक लग जाते हैं, लोगों मुकदमे चलते रहते हैं। क्योंकि अक्सर देखा गया है कि अपने देश में मुकदमे लंबे खिंचते हैं और लंबे सिर्फ इसीलिए खिंचते हैं कि सामने भी अगर देखा जाए तो जो केस उसके अंदर स्टेट जो होगा, जो स्टेट का वकील होगा, सरकारी वकील, वो अच्छे से काम करते नहीं है इन केसेस पर। जो प्राइवेट वकील होता है वो इस केस को निकाल कर ले जाते हैं और केस से भी बरी करवा देते हैं। अक्सर आपने बड़े बड़े केसेस में भी ऐसा देखा होगा।
दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं चीटिंग और forgery के ऊपर जो मैंने वीडियो बनाया, जो आपको बताया, सब कुछ आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई भी किसी भी तरह के डाउट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, कुछ भी सवाल हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि हम आपको उसके बारे में बता सकें सब कुछ, क्या कुछ आप जानना चाहते हैं किसी भी चीज़ के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।